किसान मोजूद है आज नोवी दोर का बैठेक है हम किसानों से जानकारी लेते हैं नोवी दोर में क्या सूचना आई यह strict care का मंसा है और यह टेक्टररेली कल निकालेते हैं या 26 September को क्या करना चाहते हैं इंसे हम जानकारी लेते है आईए हम जानकारी लेते हैं आनंद त्यागी आनंद क्यागी जी आज 9 विजवर का बैठक है को शूटरा सरकार से कोई दंसा मिली देखे बैठक में हमारा जो सीज नेतरत्व है जीने पूरी कमान दे रखी है भारत्य किसान यूनियन की बैठक में वो मौझूद है इस बैठक का क्या निसकर्स निकलेगा आगे आंदोलन को क्या प्रारूप देना है ये इस बैठक के समाप्त होने पे ही पता चलेगा अच्छकल टेक्टर रही निकले दिया आपने उसे सरकार को क्या संदेश निकलेगा देखे सरकार को संदेश ये देना चाहते हैं कि पूरे देश का किसान एक है ये आपका पैरी फेरलवे दिल्ली के चारो तरफ है इसका मतलब एक परकरिमा ये थी हमारी कि इसमें आपने भी देखा होगा छेतर के सभी गावों से टेक्टर आएं हैं बहुत टेक्टर थे एक तरह से हज्जूम था ये तो उससे हमारा ये संदेश जाता है कि पूरे किसान एक है आपके ये जो तीन कानून जो लेका आए हो काले कानून इसी का सारे देश के किसान विरोध कर रहे हैं दूसरा हमारे कार्य करताओं का उत्सहा का इसमें व्रदन हुआ देखिए जब 26 जनवरी पे राजपत पे टैंक भी चलेगा और टेक्टर भी चलेगे किसान भी चलेगे और जमान भी चलेगे तो एक अद्बुत ही नजारा होगा जै जमान जै किसान एक ही सिखे के दोनों पहलू है दूसरा पूरा वीस भी ये देखेगा कि आज पहली बार किसान जो है राजपत पे प्रेड कर रही है इसका क्या कारण है देखने वाली बात ये है कि सरकार जो हम संदेश देना चाहते हैं वो सरकार को पहुँच चुका है जो संदेश हम देना चाहते हैं जो हमारे किसान भाई यहां लगे हुए हैं 2400 गंटे जो है पंजाब से आए हुए लंगड कितना चला रखें कितनी मुहेरा करा रखें लोग उस सेवा में सेवा में लगे किसान भाईयों के साथ लगे हुए मैं मोदी जी से इतना कहना चाहता हूं किसान भाईयों के हित्में उनका काम करिए उसको वापस लीजिए जै हिंद जै भारत मेरा एक कुछ कहना है और कुछ से जाला कुछ नहीं कहुँगा क्यों इनके कहना है कि ये भारत मेर्प अकल टैक्टर रैली निकाला था इन्होंने सेंदेश दिया कोकार को शंदेश दिने के बाद कि सब्सरारीं को हमारे किसान टैक्टर भी प्रेड करेंगे जवान भी प्रेड करेंगे देश के लिए अच्छा क्या होगा और झाल है झाल जो जो पनो, है जो झाल जो जोगी अ हुआ है।